तो दोस्तों ये जो mosquito killer bat है इसमें एक मच्छर भी नहीं मरता, क्योंकि दोस्तों इसका जो जाली है उसमें बिल्कुल भी spark नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि अगर आपका भी mosquito killer bat में spark नहीं हो रहा है तो इसके पीछे कौन से कारण हो सकता है और इस प्रॉब्लम को आप घर पर ही कैसे ठीक कर सकते हैं, इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को ऑन करके दिखाता हूँ। तो जैसे ही आप देख सकते हैं इसका जो स्विच है मैंने उसे ऑन कर दिया है और इसका जो पुश बटन है उसे प्रेस कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं इसका जो इंडिकेटर है वह ग्लो कर रहा है। तो इससे यह समझ आता है कि इसका बैटरी तो ठीक है क्योंकि पावर सर्किट में जा रहा है, मगर यह बिल्कुल भी spark नहीं कर रहा है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसका जो बटन है उसको प्रेस करके रखा हूँ। आप देख सकते हैं इसका इंडिकेटर ग्लो कर रहा है, मगर इसमें बिल्कुल भी spark नहीं हो रहा है। मैं हाथों से भी टच कर रहा हूँ फिर भी इसमें किसी प्रकार का करंट का आभास नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इसके पीछे कौन से कारण हो सकते हैं और किस कारण से इस ऐसा हो रहा है, तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा mosquito killer bat है उसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद आपको मैं जो स्टेप बताऊंगा उस स्टेप के जरिए आप पता लगा सकते हैं कि फॉल्ट क्या है। तो चलिए तो हम इसको इसका ऊपर कवर लगा उसे यहाँ पर से ओपन कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सारे स्क्रू को यहाँ पर से निकाल दिया है। अब इसका जो कवर है दोस्तों उसे निकाल कर हम साइड में यहाँ पर रख देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आपको पता है हम इसका जो प्रेस बटन है उसको प्रेस कर रहे हैं तो इंडिकेटर ग्लो कर रहा है। तो इससे यह समझ में आता है कि बैटरी का पावर सर्किट में जा रहा है। मगर दोस्तों इसका जो सर्किट में प्रॉब्लम क्या हो सकता है उसे जानने के लिए हम क्या करेंगे, ये सर्किट के आखिरी में आप देख सकते हैं एक कैपेसिटर लगा होता है ये वाला। यहाँ पर दोस्तों 2000 से 3000 डीसी वोल्ट आउट होता है, जिससे कि जो करंट होता है वह जाली में जाता है, जिससे कि मच्छर मर जाता है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, जो डीसी आउटपुट वोल्ट यहाँ पर से जो आता है उसे यहाँ पर शॉर्ट करके चेक करेंगे, तो जिससे हमें पता चल जाएगा कि इसका जो प्रॉब्लम है वह सर्किट में है या इसका जाली में है। तो हम इस तरह से इस सर्किट को उल्टा कर दें। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो वायर लगा हुआ जो कि नेगेटिव वाला है, जो जाली का ऊपर वाला जाली और नीचे वाला जाली में जुड़ा होता है। और ये जो रेड वाली देख रहे हैं वायर वह पॉजिटिव होता है, जो कि इस जाली के बीच वाली जो जाली होता है उसमें जुड़ा हुआ रहता है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, जो ब्लैक वाली वायर और रेड वाली वायर है उसको हम आपस में शॉर्ट करके देखेंगे चिमटी के थ्रू। अगर यहाँ पर spark होता है तो हमारा सर्किट सही माना जाएगा, अगर इसमें spark नहीं होता तो हमारा सर्किट में फॉल्ट माना जाएगा। तो हम इस तरह चिमटी लेंगे और दोनों यहाँ टर्मिनल को आपस में इस तरह से शॉर्ट करके देखेंगे।
तो दोस्तों हमने यहाँ पर हाथों में ग्लव्स लगा लिया, क्योंकि हमने आपको बताया कि इसमें 2000 से 3000 के बीच डीसी वोल्ट आउट होता है। दोस्तों सेफ्टी पहले ज़रूरी है, तो हम क्या करेंगे, इसके बाद इसका स्विच उसे ऑन कर देते हैं। ऑन करने के बाद हम जो इसका प्रेस बटन है दोस्तों, पुश बटन है, उसे यहाँ पर एक हाथ से प्रेस करके रखेंगे और दूसरे हाथ से हम क्या करेंगे, जो हमने यहाँ पर चिमटी लिया है उसके थ्रू हम दोनों टर्मिनल को शॉर्ट करके देखेंगे कि, कि इसमें spark हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, हम जैसे ही हम दोनों टर्मिनल को शॉर्ट कर रहे हैं तो इसमें spark यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा। यानी कि दोस्तों हमारा जो सर्किट है वह एकदम ओके है, यहाँ पर spark हो रहा है। तो दोस्तों अब ऐसे में फॉल्ट कहाँ पर होगा, तो मैं आपको बता दूं कि इसका जो फॉल्ट होगा दोस्तों वह इसके जाली में होगा, क्योंकि यहाँ पर तो spark हो रहा है। तो हम यहाँ पर जो कैपेसिटर है वहाँ पर से झड़ा लेते हैं इस तरह से। अब दोस्तों इसका फॉल्ट तो हमें पता चल चुका है। अब हम यह पता करेंगे कि जाली में इसका जो सप्लाई है वह क्यों नहीं जा रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक मल्टीमीटर लेंगे। मल्टीमीटर के थ्रू हम क्या करेंगे, कंडक्टिविटी चेक करेंगे इसका, इस जाली में जो वायर के थ्रू करंट जाता है वह क्यों नहीं जा रहा है। तो हम यहाँ पर मल्टीमीटर लेंगे और कंडक्टिविटी मोड पर यहाँ पर आपको सेट कर देना है, इस तरह से आप देख सकते हैं। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं दो वायर नेगेटिव के लिए और एक वायर रेड वाली पॉजिटिव के लिए। तो हम क्या करेंगे, जो रेड वाली वायर यहाँ पर जुड़ा हुआ है आप देख सकते हैं, तो हम मल्टीमीटर के एक प्रॉप को इस ब्लैक में रखेंगे और ऊपर वाला जाली में रखेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें बीप साउंड दे रहा है, यानी दोस्तों ये वाला जो सप्लाई है नेगेटिव वाला वह जाली में जा रहा है। अब हम अंदर की जाली में रखेंगे प्रॉप को और दूसरे प्रॉप को जो वाली वायर है उसके साथ टच करके देखेंगे इस तरह से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें हमें बिल्कुल भी इसमें कंडक्टिविटी नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों इसका अर्थ यही होगा कि जो रेड वाली वायर है उसमें फॉल्ट है। दोस्तों या तो हमारा रेड वाली वायर ख़राब हो चुका होगा या जो वायर होगा वह जाली से निकल चुका होगा। तो दोस्तों अब हम यही यह देखेंगे कि ये जो रेड वाली वायर है उसमें फॉल्ट क्या है। तो उसको जानने के लिए हम क्या करेंगे, जो जाली का कवर है दोस्तों उसे हमें ओपन करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इस तरह से हम यहाँ पर इसे ओपन कर देंगे, इस तरह से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो जाली है वह काफ़ी एकदम टाइट लगा हुआ है, इसमें लॉक सिस्टम तो है, साथ ही साथ इसमें जो ग्लू के साथ यहाँ पर चिपकाया गया है, जिस जो कि हमें निकालने में बहुत मुश्किल हो रहा है। और दोस्तों हम यहाँ पर ज़बरदस्ती से निकालने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है ये जो जाली का कवर है वह टूट जाए। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इधर से ही हम कोशिश करेंगे इसका जो वायर है उसको देखने के लिए कि क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसका जो रेड वाली वायर है वह इस बीच वाली जाली में जो जुड़ा हुआ रहता है वहाँ से निकल चुका है। आप देख सकते हैं ये वाली जो वायर है रेड वाली वायर जो निकल चुका है।
अब दोस्तों आप यहाँ पर यह सोच रहे होंगे कि आखिर यह वायर निकलेगा कैसे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जैसे ही हम इस mosquito killer bat का यूज करते हैं तो हम अपने हाथों से इधर उधर चलाते हैं, जिससे कि कई बार जो mosquito killer bat होता है वह जो दीवारों में टकरा जाता है या ज़मीन में टकरा जाता है, कहीं पर भी टकरा जाता है, जिस कारण से ठोकर लगने से ये जो वायर का निकल जाना साधारण सी बात है। तो दोस्तों इस तरह से हमें फॉल्ट पता चल चुका है कि आखिर इस mosquito killer bat में फॉल्ट क्या है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना होगा, जो वायर निकला हुआ है जो बीच वाले जाली से रेड वाली वायर, उसे हमें दोबारा से जोड़ना होगा, जिससे कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इस वायर को छील लेते हैं इस तरह से, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों इसमें हम पहले से इसमें रांगा लगा लेते हैं ताकि हमें सोल्डिंग करने में आसानी हो। अब दोस्तों हम क्या करें, जो बीच वाला जाली से निकला हुआ है उस जाली पे हम हल्की सी ब्लेड की मदद से यहाँ पर स्क्रैच करेंगे ताकि हमें सोल्डिंग करने में आसानी हो। तो चलिए हम यहाँ पर जो बीच वाली जो जाली है हमें हल्की सी दिखाई दे रहा है, उसको जो सिरा है तो उसे हम इस तरह से हम खुरच देंगे यहाँ पर, मतलब स्क्रैच कर देंगे ताकि हमें सोल्डिंग करने में आसानी हो। तो हम थोड़ा सा यहाँ पर रांगा लगा लेते हैं और इस वायर को यहाँ पर जोड़ देते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमने इसका जो रेड वाली वायर निकल चुका था उसे यहाँ पर फिर से जोड़ दिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, इसका जो कवर है, उसको जो जाली है उसे वापस से लगाएंगे और इसका टेस्ट करके देखेंगे कि इसका प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है या नहीं हो चुका है। तो हम यहाँ पर स्विच को ऑन कर दिया है। अब इसमें spark करा के देखते हैं, बटन को प्रेस करते हैं और टेस्टर के थ्रू यहाँ पर शॉर्ट करके देखते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं या एकदम हमारा जो mosquito killer bat है वह spark कर रहा है। तो दोस्तों इस तरह से इस mosquito killer bat में जो फॉल्ट था वह हमें मिल चुका है और हमने उसका रिपेयर कर दिया है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने mosquito killer bat का रिपेयर घर पर ही कर सकते हैं। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।